हाई फ्रेंज आप सबका स्वागत है मेरी चनल ट्रावलिंग पेशन पर प्लीज लाइक, शेर और सब्सक्राइब फ्रेंज आज आप सबको एक नए जगे ले चलती हूँ जो की बहुत जाना जा रहा है अभी शायद वन विक ही हुआ है इस मॉल को ओपन हुए यह मॉल जाना जा रहा है, वन अफ दे लाज़ेस्ट मॉल इन एशिया इसका नाम है फिनिक्स मॉल ओफ एशिया जो की सिचुएटेड है बैंगलोर में बैंगलोर या लंका में आप यहाँ आ सकते हो यह बहुत थी बढ़िया जगा होगा आपके फोटो शूट के लिए प्लास अगर आप बहुत ज़्यादा शोकिन हो और बहुत ज़्यादा पैसा आप इन्वेस्ट कर सकते हो बाइंग कर सकते हो तब यह जगा आपके लिए बिलकुल आइडियल है मैं यहाँ पर आई यहाँ का जो आर्ट एन आर्किटेक्चर है वो देखने लायक है बहुत ही खुपसूरती से सजाया गया है इस मॉल को यह रहा एंटरेंस जहाँ पर मैं अभी खड़ी हूँ और आप सब को दिखा रही हूँ यह बहुत ही अच्छा लगा मुझे यहाँ पर एंटर होते ही ऐसा लगता है कि एक डिफरेंट जगे में हम आ गए है और यह सच मुझ में एक बहुत ही हुमंगस एक हूज मॉल है यहाँ पर आप देख सकते हो अभी recently open हुआ है inauguration के दिन जिस तरह से रखा हुआ था वैसे ही रखा हुआ है बिलकुल यहाँ पर आने के बाद एक अलग से ही लग रहा था क्योंकि इतना बड़ा मॉल मैंने कभी विजिट नहीं किया था वेरेस बैंगलोर इस अलवेस नोन फॉर इस लार्जर मॉल तो फिनिक सिटी मॉल जो है वो कुछ भी रप्रेजंट नहीं कर रहा था यह मॉल बिलकुल अलग है देखने लाएक मॉल है और यहाँ पर बहुत सरे लोग आये हुए थे तो कफी रश भी था तो सेटर्डे संडे यूजवली एवाइड करना अगर वीक डे इस पर आते हो तो आप पूरा घूम सकते हो यहाँ पर घूमने में ही आपको बहुत वक्त लग जाएगा एक एक चीज यहाँ पर जो इनोंने डेकॉर डेकॉरेशन जो है वो देखने लायक है बहुत ही अच् आपकी जरूरत की हर एक सामान यहाँ पर मिल जाएगी लेकिन हर एक सामान काफी किमती है बहुत ही जादा एक्सपेंसिव है तो मैंने सोचा कि क्यों पैसा खर्च करना मैं पैसा खर्च करने के लिए बहुत कम ही जाती हूँ तो मैं तो देखने के लिए गई थी और मुझे कुछ ही मुझे अच्छा लगा लेकिन मैंने यहाँ पे एक पैसा भी वेज नहीं किया मुझे बस यहाँ पे आना था देखना था तो आपको भी अगर टाइम पास करना है सेटर्डे संडे बिताना है तो इस मॉल में आप आ सकते हो लेकिन इस मॉल में आने के लिए आपके पास अगर अपना कार हो तो बैस रहेगा क्योंकि मैं all the way ट्रबल करके आई मेइन सीटी से यहाँ आने में almost मुझे one hour लगा तो आप किस कॉर्णर पे रहते हो बैंगलोर के वो आप डिसाइड करोगे आपको कैसे आना है वैसे हर एक सुविदाय यहाँ पे उपलब्त है जैसे कि आप मेट्रो से आ सकते हो आप बस में भी आ सकते हो आपको अगर आटो में आना है तो आप आटो में भी आ सकते हो लेकिन आपको टाइम लेकर आना पड़ेगा क्योंकि मुझे लग रहा था इस मॉल के अंदर जाके जैसे कि मैंने टाइटानिक की सवारी कर ली है क्योंकि ये मॉल एक वाकी में बहुत ही बड़ा मॉल है घूमते घूमते आम खतम नहीं कर पा रहे थे और अभी तक सब कुछ पूरा कंप्लीट नहीं हुआ है अभी भी अंदर में कंस्राक्शन बगरा चल रहा है तो मेरे साथ आप एंजोय करो इस मॉल को आप मुझे जरूर कॉमेंट करके बताना आपको कैसा लगा आप सब का धनिया बाद